कुम्भ राशी की जातक हैं आज आपको राज सत्ता से लाह मिलेगा राजनेतिक उत्थान होगा आत्नबल में बढ़ोतरी होगी किसी महिला मित्र के सहयोग सागे वढ़ेंगे नई नोकरी मिलने की समभाना बन रही है नेतर से थोड़ी पिड़ा हो सकती है खान पान पर नियत करपूर गवरं करुड़ावतारं संसार सारं भुजगेंद्रहारं सदा बसंत मिर्दार विंदेभवं भुवाने सहितम नमामी नमस्कार मैं हूँ जोत्साचार डॉक्टर विंद्रपाथी आप देख रहे हैं भाग गुरु कारक्रम भाग गुरु कारक्रम में आपका कारण है कौनसा योग है सुभ मूहुरत कब है राहुकाल कब है दिशाशूल कब है चंदरमा किस राज़ी पर रहेगा ये सारी बात हम आपको पताएंगे इसके बाद बात करेंगे आज की महामंतर की, कि महामंतर क्या है, महामंतर का जब कैसे करेंगे, इसको जब करने साथ को क्या लाब होगा बारह राशों की भी बारे में आपको बिस्तार से बताएंगे, कि आज की बारह राशियां की क्या इस्तती है, किसका भागोदे होगा, कौन बेग्यानिक बनेगा, कौन बिध्य वेत्ता बनेगा, किसको भूमी भून से लाब मिलेगा, कौन बिध्य जाएगा, आयात उपाय क्या करना है गुरू के नुष्खे भी बताऊंगा दर्सकों के प्रश्णों का उत्तर भी दूँगा राज जिन का जर्मदीन उनके भी बारे में बताऊंगा आप देखते रहे बाग गुरू कारिकरम अब आईए हम बात करते हैं आज के पंचांग की आज है 27 अगस्त 2024 दिन है मंगलवार, तिथी है नौमी, रोहडी नचत्र है, सुर्योद है हो चुकाई सबें 6 बचके 11 मिनट पर, सुर्यास्थ होगा साम को 6 बचके 45 मिनट पर, तैतिल करण है, आज चंदरभा रहेगा ब्रिश राशी में, शो मोहुरत है, 12 बचके 3 मिनट से लेके 2 पर, 12 ब और इस राशी में चंदरभा अपने उच्ची की राशी पर होता है, आज आपकी जो भी महत्वा कांचाय होगी, जो योजनाय बनाएंगे, वो अक्रियानवित होगी, धन के सथी अच्छी होगी, ने तरह के कार होगे, और आपकी जो प्लानिंग होगी, सफल होगी, धन धन किसने मजबूत होगी, और आज कर दिन आपके लिए काफी अच्छा होगा, राहुकाल में कोई भी कार ना करें, देशासूल में यातरा करने से परहेज करें, अगर छोटी दूरी की यातरा है, तो दही, गुड़, केसर का तिलक लगा करके, माता, पेता का इसरोड़, सफर आज का महा मंतर है, ओम नमो भगवते आंजने आये महा बलाए स्वाहा हुआगा, यह जो महा मंतर है पौण पुत्र स्री हन्मान जी का है, छन्मान जी की आरादना करने से ब्यक्तिक चतुर्दिक विकास होता है, आतनबल में बृद्धि होती है, अश्चा सिद्य नो निध में शिद्यां पराप्त होती है और व्यक्ति अगर बढ़िया हनमान जी के अरादना करता है तो उसको किसी प्रकार की परिसानी नहीं होती है उसका त्रुजीत होता है और उसकी समझत अगरा उसके अन्कूल फल देने लगता है तो आप इस महाम मंतर का जब करें आपकी लेच होता है तो दारोन करें अब हम